26 जून 1975 की सुबह भारत में emergency लागू कर दी गई। नागरिकों के सभी अधिकार छीन लिए गए, यहाँ तक कि जीने का अधिकार भी सरकार की झोली में जा चुका था। संविधान का चीरहरण हो चुका था, लेकिन संविधान की रक्षा करने वाला supreme court चिर निद्रा में व्यस्त था। emergency के इस पहलू को समझने के लिए तत्कालीन chief justice of India A N Ray के बारे में जानना आवश्यक है। नमस्कार, मैं हूँ विकास और आप देख रहे हैं factSheet. Justice अजीत नाथ रे का जन्म कलकत्ता के जाने माने और समृद्ध परिवार में 29 जनवरी 1912 को हुआ। पिता एस एन रे पेशे से वकील और नेशनल मेडिकल कॉलेज के फाउंडर्स में से एक थे और स्वतंत्रता सेनानी सुरेंद्र नाथ बनर्जी द्वारा बनाई गई इंडियन एसोसिएशन के अध्यक्ष भी रह चुके थे। जस्टिस अजीत नाथ रे के दादाजी डॉक्टर देवेंद्र नाथ रे तत्कालीन वाइसराय ऑफ इंडिया के सर्जन के पद पर नियुक्त थे। कुल मिलाकर लंबी पहुँच वाले परिवार में जन्म हुआ था, तो ऑब्वियस सी बात है पूरी पढ़ाई लिखाई उस समय के उच्च शिक्षण संस्थानों में हुआ था। प्रेसिडेंसी कॉलेज से बीए और हिंदी कॉलेज से मास्टर्स किया था। लंदन के ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के ओरियल कॉलेज से फिर से मॉडर्न हिस्ट्री में बीए किया। लॉ की डिग्री लेकर भारत आए और 1944 में कलकत्ता हाई कोर्ट में वकील बन गए। 17 साल बाद उन्नीस सौ सत्तावन में 45 साल की उम्र में एडिशनल जज बनाए गए और 1959 में परमानेंट कर दिए गए। कलकत्ता के दिनों में जस्टिस साहब 1959 से 1969 तक प्रेसिडेंसी कॉलेज के गवर्निंग बॉडी के प्रेसिडेंट भी रहे। इसके अलावा एशियाटिक सोसाइटी और विश्व भारती यूनिवर्सिटी से भी जुड़े रहे। कलकत्ता हाई कोर्ट में 10 साल की नौकरी के बाद 1969 में भारत के मुख्य न्यायाधीश जस्टिस एम हिदायतुल्लाह का आमंत्रण आ गया supreme court का जज बनने के लिए, जिसे रे साहब ने सहर्ष स्वीकार कर 1 अगस्त 1969 को पद और गोपनीयता की शपथ ली। ये वही दौर था जब तत्कालीन प्रधानमंत्री INDIRA GANDHI अपने राजनीतिक जीवन के उस हकीकत से रूबरू हो रही थी जिसमें उनके लिए सीख और चुनौतियां दोनों थी। देश में गरीबी और भ्रष्टाचार चरम पर था और राजनीतिक प्रतिद्वंदी सिंडिकेट और जनसंघ उनका डटकर विरोध कर रहे थे। वैसे तो कलकत्ता हाई कोर्ट में जस्टिस ए एन रे के कैरियर पर कोई दाग नहीं था, लेकिन supreme court में आते ही इंडियन लीगल हिस्ट्री के सबसे लैंडमार्क डिसीजन का हिस्सा बने और साथ ही साथ सबसे बड़ी कंट्रोवर्सी के केंद्र बिंदु भी बन गए। प्रधानमंत्री INDIRA GANDHI ने अपने राजनीतिक विरोधियों को पटखनी देने के लिए बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, प्रिवी पर्स को हटाया और कई सारे कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया, जिसकी चर्चा हम विस्तार से आगे के एपिसोड्स में करेंगे। बैंक नेशनलाइजेशन के मामले में 11 जजों की बेंच ने निर्णय दिया। निर्णय आया 10-1 से। जस्टिस ए एन रे अकेले ऐसे जज थे जिसने तत्कालीन INDIRA GANDHI सरकार के विचारों को सही माना। प्रिवी पर्स के मामले में भी डिसीजन 9-2 से आया। इसमें भी सरकार के व्यू पॉइंट का समर्थन केवल जस्टिस रे कर रहे थे। दूसरे जज जस्टिस जी के मित्तर ने केवल टेक्निकल ग्राउंड पर डिसेंट दिया था, यानी कि वो भी सरकार की राय से सहमत नहीं थे। फिर आया 24 अप्रैल 1973, भारतीय न्यायिक व्यवस्था का वह शुभ दिन जिस दिन केशवानंद भारती।
मामले का निर्णय आया, जिसमें बेसिक स्ट्रक्चर यानी कि संविधान की मूल संरचना या अवधारणा का प्रिंसिपल दिया गया। supreme court के तेरह जजों की संवैधानिक पीठ ने फैसला दिया, लेकिन निर्णय आया सात और छह के रेशियो में। सात जज तत्कालीन मुख्य न्यायाधीश जस्टिस एस एम सीकरी के साथ थे और बेसिक स्ट्रक्चर के कॉन्सेप्ट से सहमत थे। जो छह जज सरकार के विचारों का समर्थन कर रहे थे, उनमें सबसे सीनियर थे जस्टिस ए एन रे। सरकार ये लड़ाई तो हार गई थी, लेकिन मिसेस INDIRA GANDHI को भविष्य में आने वाली चुनौतियों से निपटने के लिए तुरुप का वजीर हाथ लग गया था। अब केवल देर थी इस वजीर को तुरुप का इक्का साबित करने की, तो भला देर किस बात की। उसी दिन शाम को INDIRA GANDHI सरकार में विधि मंत्री यानी कि लॉ मिनिस्टर एच आर गोखले ने फोन घुमा दिया और पूछा कि जज साहब, क्या आप supreme court के मुख्य न्यायाधीश बनना पसंद करेंगे? जज साहब असमंजस में पड़ गए। जस्टिस ए एन रे का असमंजस में पड़ना स्वाभाविक ही था, क्योंकि जस्टिस रे से सीनियर तीन और जज थे और भारतीय परंपरा के अनुसार सबसे सीनियर जज को ही मुख्य न्यायाधीश बनाया जाता रहा था। इस वाकये से पहले केवल एक बार इस परंपरा को तोड़ने की कोशिश की गई थी। उन्नीस सौ इक्यावन में chief justice H J Kania की असामयिक मृत्यु होने पर तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने सबसे सीनियर जज जस्टिस पतंजलि शास्त्री को मुख्य न्यायाधीश न बनाकर उनसे जूनियर जजों को ऑफर भेजा था। हालाँकि तब भारत में ऐसी कोई परंपरा नहीं थी कि सबसे सीनियर जज ही मुख्य न्यायाधीश बनेगा, लेकिन ये दांव नेहरू जी पर उल्टा पड़ा। अपने सीनियर मोस्ट जज का अपमान होते देख supreme court के सभी जजों ने, मतलब जिनको Chief Justice बनने का ऑफर मिला था, उन्होंने भी अपना इस्तीफा भेज दिया नेहरू जी। प्रधानमंत्री नेहरू को मजबूर होकर जस्टिस पतंजलि शास्त्री को मुख्य न्यायाधीश बनाना पड़ा। ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर जस्टिस कानिया की हार्ट अटैक से मृत्यु न हुई होती तो जस्टिस पतंजलि शास्त्री कभी भी मुख्य न्यायाधीश न बन पाते, क्योंकि जस्टिस शास्त्री की उम्र सीजेआई कनिया से ज्यादा थी। वही परिस्थिति जस्टिस रे के सामने थी। जस्टिस ए एन रे को पता था कि वह कभी भी Chief Justice नहीं बनने वाले। तीन जज justice J M Shelat, justice K S Hegde और जस्टिस ए एन ग्रोवर उनसे सीनियर थे और तीनों का Chief Justice बनना तय था। इस असमंजस को दूर करने के लिए लॉ मिनिस्टर एच आर गोखले ने केवल दो घंटे की मोहलत दे रखी थी। रे साहब ने सहमति दे दी और 25 अप्रैल 1973 यानी कि अगले दिन पद और गोपनीयता की शपथ ली। 25 अप्रैल तत्कालीन सीजेआई सीकरी का रिटायरमेंट तय था और 26 अप्रैल को नया सीजेआई कार्यभार संभाल चुका था। 24 अप्रैल 1973 भारतीय लोकतंत्र में एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन था। इसी दिन केशवानंद भारती के मामले में बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्राइन का जन्म हुआ। यह तीसरा मौका था जब INDIRA GANDHI सरकार को supreme court में झटका लगा था और यह पहला मौका था जब चौथे नंबर के जज को तीन सीनियर जजों को सुपरसीड करके Chief Justice बनाया गया और यह पहला और अंतिम मौका था जब supreme court के तीन जजों ने अपमानित होने की वजह से एक साथ इस्तीफा दिया हो। जस्टिस ए एन रे को कलकत्ता हाई कोर्ट से supreme court में आमंत्रित करने वाले भूतपूर्व मुख्य न्यायाधीश जस्टिस हिदायत उल्ला ने कहा, it is the blackest day in Indian democracy, मतलब भारतीय लोकतंत्र का सबसे काला दिन। ऐसा नहीं है कि पूरा देश मूक दर्शक बना रहा। AN Ray के Chief JUSTICE बनते ही विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया। तीन मई को बार सोलिडेरिटी डे मनाया गया। देश की सभी लीगल पेशे से जुड़े लोगों और संस्थाओं ने काम करना बंद कर दिया, लेकिन सरकार पर इसका कोई असर नहीं पड़ा। उन्नीस सौ इकहत्तर में हुए चुनाव में INDIRA GANDHI की लैंडस्लाइड विक्ट्री हुई थी और सत्ता के नशे में चूर श्रीमती INDIRA GANDHI ने दरबारी न्यायपालिका का सपना देख डाला था। यहाँ पर दो प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण हैं। पहला यह कि सीनियर जजेस जस्टिस हेगड़े, जस्टिस सीलट और जस्टिस ग्रोवर के बजाय justice AN Ray को ही Chief JUSTICE क्यों बनाया गया? और दूसरा प्रश्न उठता है कि वो कौन लोग थे जिनकी सलाह पर INDIRA GANDHI सरकार ने ऐसा बीभत्स निर्णय लिया। AN Ray ही क्यों? इस प्रश्न का उत्तर जानने से पहले दूसरे प्रश्न को समझना आवश्यक है कि किसकी सलाह पर INDIRA GANDHI सरकार ने रे साहब को Chief JUSTICE बनाया था। इस एपिसोड से पहले वाले एपिसोड में हमने बात किया था मित्रोखिन आर्काइव की। उसमें कांग्रेस वो यानी INDIRA GANDHI की कांग्रेस में एक ग्रुप का जिक्र किया गया था जिसका नाम था Congress forum for socialist action, और केजीबी ने इसी ग्रुप को कोड नेम दिया था सेक्टर। वास्तव में ये ग्रुप बहुरूपीय कम्युनिस्टों का था जो चुनाव में हार की वजह से और केजीबी के कहने पर कांग्रेस में शामिल हो गए थे। इसी ग्रुप का मुखिया था मोहन KUMARMANGALAM, जिसे Mrs INDIRA GANDHI ने उन्नीस सौ इकहत्तर में कोल एंड माइंस का मंत्री बना दिया था। आप ये जानकर अचंभित होंगे कि कम्युनिस्ट जब भी सरकार में हिस्सा पाते हैं तो लालू मुलायम की तरह रेल या रक्षा मंत्रालय नहीं मांगते, उन्हें चाहिए होता है कोयला और खनन। उदाहरण के तौर पर 2018 में छत्तीसगढ़ में कांग्रेस की बघेल सरकार का गठन हुआ और आप पता करिए वहां का खनन मंत्रालय किसके पास है। उस आदमी पर नक्सलियों का साथ देने और पुरानी कांग्रेस नेताओं की हत्या का आरोप लगा था। किसी जमाने में वह भी कन्हैया कुमार की तरह कम्युनिस्ट हुआ करता था। खैर, आते हैं मोहन KUMARMANGALAM पर। इस आदमी का उद्देश्य था कांग्रेस को समाजवाद की तरफ मोड़ना और इसमें उसकी मदद कर रहे थे INDIRA GANDHI के निजी सलाहकार और उस समय के देश के सबसे ताकतवर ब्यूरोक्रेट पी एन हक्सर। लेकिन भारतीय संविधान बार-बार आड़े आ रहा था, जिस वजह से सरकार को supreme court में हार का मुंह देखना पड़ रहा था। कम्युनिस्ट INDIRA GANDHI को यह बात समझाने में सफल रहे थे कि जस्टिस हेगड़े अगर मुख्य न्यायाधीश बन गए तो सरकार के लिए और मुसीबत खड़ी करेंगे। जस्टिस हेगड़े न्यायाधीश बनने से पहले कांग्रेस के सदस्य थे और राज्यसभा सांसद रह चुके थे। तत्कालीन गृह मंत्री गोविंद वल्लभ पंत ने जस्टिस हेगड़े को गृह मंत्रालय में अपना जूनियर मंत्री बनाए जाने की सिफारिश की थी, लेकिन जस्टिस हेगड़े ने मंत्री बनने से मना कर दिया था। जस्टिस हेगड़े खांटी कांग्रेसी नेता थे और बेहद ईमानदार राजनेता थे और शायद इसीलिए वे मंत्री नहीं बने, क्योंकि सरकारी तनख्वाह से उनके बड़े परिवार का भरण पोषण मुश्किल हो जाता और मंत्री बनने के बाद वह अपनी वकालत न कर पाते। कांग्रेसियों और कम्युनिस्टों का 36 का आंकड़ा तो आजादी से भी पहले से चला आ रहा था, लेकिन जब INDIRA GANDHI ने कम्युनिस्टों की मदद से कांग्रेस को तोड़ा तो पुराने कांग्रेसी JUSTICE हेगड़े और पुराने कम्युनिस्ट मोहन KUMARMANGALAM की अदावत जारी रही। चाहे बैंक नेशनलाइजेशन का मामला हो या केशवानंद भारती का, JUSTICE हेगड़े ने सरकार को चारों खाने चित किया था। अब बारी मोहन KUMARMANGALAM की थी। कुलदीप नैयर ने अपनी किताब SUPERSESSION OF JUDGES में दावा किया है कि KUMARMANGALAM ने खुद उनसे कहा था कि JUSTICE हेगड़े को किसी भी हालत में मुख्य न्यायाधीश नहीं बनने दिया जा सकता। JUSTICE A N Ray पर आरोप लगा कि जज साहब की मां और KUMARMANGALAM की मां सगी बहनें हैं और उनकी नियुक्ति परिवारवाद यानी कि नेपोटिज्म की वजह से हुई। JUSTICE रे ने सफाई में कहा कि ये सब अफवाह है, KUMARMANGALAM मेरा मौसेरा भाई नहीं है। हाँ, ये सच है कि मैं और मेरी पत्नी मोहन KUMARMANGALAM को जानते हैं और कभी-कभार मिलते भी हैं। JUSTICE जगन मोहन रेड्डी ने JUSTICE A N Ray के एक और झूठ की पोल खोल दी। JUSTICE रेड्डी ने कहा, A N Ray को कई हफ्ते पहले ही Chief Justice बनने का ऑफर मिल चुका था। दो घंटे की मोहलत वाली बात झूठी है। तीन सीनियर मोस्ट जजेस को सुपरसीड करने को एक्स CJI एम हिदायतुल्लाह ने blackest day of Indian democracy क्यों कहा और इतना गुस्सा हो गए कि रे की सेरेमनी में नहीं आए, जबकि मामला तो केवल न्यायालय से जुड़ा। JUSTICE रे के मुख्य न्यायाधीश बनने से केवल इतना भर नहीं हुआ कि वर्षों पुरानी परंपरा तोड़ दी गई। असली नुकसान की झलक मिली जब दो मई को संसद में JUSTICE रे के अपॉइंटमेंट को जस्टिफाई करने की कोशिश की गई। सैद्धांतिक रूप से लॉ मिनिस्टर एच आर गोखले को संसद में जवाब देना था, लेकिन सरकार का बचाव करने आए मोहन KUMARMANGALAM। वैसे तो कम्युनिस्टों को अमेरिका से बहुत घृणा है, लेकिन उनके बच्चे पढ़ते यूएस यूके में ही। और अगर संविधान निर्माताओं को अमेरिका का ही रास्ता चुनना होता तो संविधान में लिखकर जाते, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। supreme court के जजेस के अपॉइंटमेंट में अमेरिकी तरीके का विरोध करते हुए प्रोफेसर के टी शाह ने संविधान सभा में कहा था, न्यायपालिका संसद से एकदम स्वतंत्र है और इसीलिए जजेस का अपॉइंटमेंट करते समय संसद या सरकार का हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए और जजेस को भी किसी कानून को इंटरप्रेट करते समय संसद में दिए गए भाषणों पर विचार न करके अंतिम रूप से अधिनियमित किए गए कानून की व्याख्या उस कानून में लिखे गए शब्दों के आधार पर करना चाहिए। यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि इन बातों को संविधान में क्यों नहीं लिखा गया कि यदि न्यायिक प्रक्रिया में सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होगा। ऐसा न लिखने का कारण अल्लाद कृष्णा स्वामी अयंगर की दलील से समझा जा सकता है। संविधान सभा में अयंगर साहब ने कहा था कि अगर जुडिशरी और सरकार को एकदम से अलग कर दिया जाएगा तो सरकार प्रशासनिक कार्यों के लिए भी कोई ट्रिब्यूनल नहीं बना पाएगी या कोई क्वासी जुडिशियल नेचर का भी कार्य नहीं कर पाएगी, जिससे न्यायपालिका पर अत्यधिक दबाव बन जाएगा। लेकिन दो मई 1973 को KUMARMANGALAM की दलील इन विचारों के एकदम विपरीत थी। मोहन KUMARMANGALAM ने सरकार का बचाव करते हुए supreme court द्वारा उन्नीस सौ सड़सठ में गोलकनाथ के मामले से लेकर केशवानंद मामले तक दिए गए निर्णयों की निंदा की और सरकार द्वारा लागू किए आर्थिक सुधार कार्यक्रमों को रोके जाने की भर्त्सना की। उन्होंने कहा कि सरकार समझती है कि JUSTICE रे supreme court और सरकार के बीच बने गतिरोध को समाप्त करने में सहायक होंगे। आगे बढ़ते हुए उन्होंने कहा कि सरकार की जिम्मेदारी है कि वह किसी जज का supreme court का Chief Justice बनाते समय या बनाने से पहले उसके नजरिए से वाकिफ हो। हम सरकार के प्रति वफादार जज नहीं चाहते, लेकिन हमें ऐसे जज चाहिए जो इस बात को समझें इस देश में क्या चल रहा है, देश में चल रही बदलाव की बयार को समझें, इस बात को माने कि भारत की संसद प्रभुसत्ता संपन्न है। ये स्पीच अमेरिकी राष्ट्रपति आइजनहावर के उस स्पीच से प्रभावित थी जिसमें उन्होंने कहा था, राष्ट्रपति के तौर पर उन्होंने जजेस का अपॉइंटमेंट करते समय खुद गलतियां की थी जिससे जजेस ने उनके खिलाफ निर्णय दिया था। इस स्पीच का नतीजा क्या रहा? सुबह हर अखबार की सुर्खियों में थे मोहन KUMARMANGALAM और पूरी लीगल फ्रेटर्निटी ने काम ठप कर दिया। KUMARMANGALAM का तर्क संविधान निर्माताओं के भावनाओं के एकदम विपरीत थे। JUSTICE AN Ray उस क्राइटेरिया में एकदम फिट बैठते थे। JUSTICE AN Ray को दस नए जजों की नियुक्ति का मौका मिला। इस बात पर जोर देने का अब कोई फायदा नहीं कि कौन सा जज किस नेता का रिश्तेदार या दोस्त था या उसका राजनीतिक नजरिया क्या था। फिर भी दो रोचक प्रसंग साझा करना चाहता हूं। पहला है justice V R Krishna Iyer का। JUSTICE अय्यर जज बनने से पहले खांटी कम्युनिस्ट नेता थे और एक्स कम्युनिस्ट मोहन KUMARMANGALAM के पुराने साथी थे। KUMARMANGALAM ही उनको लॉ कमीशन में लेकर आए, फिर दिल्ली हाई कोर्ट का जज बनवा दिया और 17 जुलाई 1973 को, यानी इस घटना के केवल तीन महीने बाद ही supreme court का जज बनवा दिया। JUSTICE अय्यर ने भी राजनारायण वर्सेस INDIRA GANDHI के मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट के निर्णय पर पार्शियल स्टे लगाकर और INDIRA GANDHI को प्रधानमंत्री बने रहने देकर KUMARMANGALAM से अपना हिसाब चुकता किया। KUMARMANGALAM साहब की अपेक्षा और अधिक की और होनी भी चाहिए थी, क्योंकि मंत्री जी ने अपने चचेरे भाई और एक घनिष्ठ मित्र से भी पहले अय्यर जी को CHIEF JUSTICE रे द्वारा न्योता भिजवाया था। दूसरा वाकया संबंधित है हिमाचल प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश और बाद में supreme court के CHIEF JUSTICE बने आर एस पाठक से। अक्टूबर 1975 में यानी emergency लगने के बाद Chief Justice of India Ray ने पाठक जी को फोन किया। उद्देश्य था JUSTICE पाठक का supreme court में नियुक्त करने से पहले संसद में KUMARMANGALAM द्वारा दी गई स्पीच से उत्पन्न हुई आवश्यक योग्यता के बारे में जानकारी प्राप्त करना। जब JUSTICE रे ने पाठक साहब से पूछा कि आप केशवानंद भारती के मामले में दिए गए basic structure doctrine के बारे में आपकी क्या राय है, तो JUSTICE पाठक ने टका सा जवाब दिया कि वह supreme court का जज बनने के लिए इस मुद्दे पर अपनी राय देने के लिए बाध्य नहीं है। रे साहब ने बात खत्म की और आर एस पाठक का supreme court आना कुछ समय के लिए टल गया। इस घटना से स्पष्ट होता है कि Chief Justice of India A N Ray supreme court में जजों की नियुक्ति करते समय सरकार का पूरा ख्याल रखते थे। एक्चुअल में रे साहब मिली जुली supreme court चला रहे थे। JUSTICE रे INDIRA GANDHI सरकार के सोशलिस्ट व्यू पॉइंट से सहमत थे, emergency से सहमत थे और खुलेआम यह मानते थे कि INDIRA GANDHI असली देशभक्त हैं और राष्ट्र की रक्षक हैं। JUSTICE AN Ray समाजवाद के समर्थक जरूर थे, लेकिन खुद को समाजवाद से बहुतों दूर रखा था, एकदम आजकल के लालू मुलायम जैसे समाजवादियों और अमीर कम्युनिस्टों की तरह। JUSTICE रे के एक सहकर्मी ने गॉड बॉयस जूनियर को दिए गए इंटरव्यू में कहा था कि रे साहब हमेशा महंगे सूट पहनते हैं, चौदह जोड़ी महंगे जूते हैं उनके पास, फिर भी सरकार उनको समाजवादी मानती है। JUSTICE AN Ray की गलतियों को समराइज करते हुए कहा जा सकता है कि JUSTICE रे CJI का पद स्वीकार कर स्थापित परंपरा को तोड़ा और न्यायिक प्रक्रिया में राजनीतिक हस्तक्षेप का अवसर प्रदान किया। जजों की नियुक्ति करते समय क्षेत्रीय समता को क्षति पहुंचाई, भाई भतीजावाद को बढ़ावा दिया, supreme court के फैसलों में सरकार से विचार विमर्श किया और सरकार की गुड बुक में रहने के लिए ऐसे निर्णय दिए जो न्यायिक प्रक्रियाओं और संवैधानिक मूल्यों के एकदम विपरीत थे। कुल मिलाकर supreme court के इतिहास में काला धब्बा लगा दिया। रही सही कसर ग्रेनविल ऑस्टिन के इन शब्दों से पूरी हो जाती है। उन्हीं की ज़ुबान में सुनिए। उन्होंने प्रधानमंत्री INDIRA GANDHI के प्रति व्यभिचारी रवैया विकसित किया। छोटे छोटे मामलों तक में प्रधानमंत्री को बार बार फ़ोन करके यह जताने की कोशिश करते थे कि इस मामले में भी प्रधानमंत्री के नज़रिए को सुना जा सकता है और बार बार फ़ोन करने की वजह से खुद को प्रधानमंत्री INDIRA GANDHI के अधीन या इनके प्रभाव के अधीन घोषित किया। जस्टिस an ray के रिटायर होने के केवल एक दिन पहले 27 जनवरी 1977 को जस्टिस एम एच बेग को Chief Justice of India बना दिया गया। इस बार शिकार बने justice hr khanna, क्योंकि इन्हीं की सीनियरिटी को नजरअंदाज करके बेग साहब को Chief Justice बनाया गया था। 28 जनवरी 1977 को रिटायर होने के बाद जस्टिस an ray बिना किसी रिटायरमेंट सेरेमनी के चुपचाप कलकत्ता चले गए। 1980 में INDIRA GANDHI सरकार बनने के बावजूद किसी ने भी अगले 34 सालों तक उनसे संपर्क नहीं किया। supreme court के इतिहास में आज तक वे एक ऐसे जज हैं जिन्हें पोस्ट रिटायरमेंट कोई काम नहीं मिला। अगले एपिसोड में हम बात करेंगे INDIRA GANDHI सरकार को संजीवनी देने वाले मोहन KUMARMANGALAM के मित्र और खांटी communist justice V R Krishna Iyer की। जय हिंद, जय भारत।